आइए आज हम बनाते हैं बिना घी suji ka halwa. इसमें घी का कोई इस्तेमाल नहीं किया गया है। सबसे पहले पैन गरम करते हैं, फिर पैन में हम सूजी डालते हैं। सूजी को हम ब्राउन होने तक भूनते हैं। बिना घी के भूना जा रहा है ये। देखिए इसका कलर चेंज हो रहा है, इसमें कोई घी नहीं डाला गया है। ये काफ़ी ब्राउन हो गया। हम इसको एक दूसरी प्लेट में निकाल लेते हैं। फिर हमने एक खाली पैन लिया, खाली पैन को हमने गैस पे चढ़ाया, उसमें थोड़ा पानी डाला। पानी को हम अपनी भुनी हुई सूजी के अकॉर्डिंग ही डालेंगे। और फिर इसमें थोड़ी सी शक्कर डाली है। शक्कर को अपने स्वाद के अनुसार ही डालिए। और इसको कलर देने के लिए हमने फूड कलर का इस्तेमाल किया है, तो फूड कलर डालने के तुरंत बाद ही आप इसको चलाते रहिए ताकि ये एक जगह ना रहे, अच्छे से मिक्स हो जाए। और फिर इसमें हमने दो तीन बूंद बढ़िया सी स्मेल लाने के लिए केवड़े का इस्तेमाल किया है। देखिए दो तीन बूंद से ज़्यादा नहीं डलेगा केवड़ा। अब इसमें देखिए अच्छे से बबल आने लगे। अब हमने जो पहले से भुना हुआ सूजी रखा हुआ है उस सूजी को हम इसमें डाल देंगे और डालने के तुरंत ही बाद हम इसको चलाने लगेंगे, नहीं तो ये एक अच्छा आ, अच्छा हलवा नहीं बन पाएगा। ये देखिए, और ये सारा काम मेरा लो फ्लेम पे हुआ है। ये देखिए तैयार हो गया है। अब हम इसको एक प्लेट में सर्व करते हैं। ये जितना रसीला बिना घी का हलवा दिख रहा है, खाने में भी उतना ही स्वादिष्ट होता है। ये देखिए, अब हम इसको आ, कुछ ड्राई फ्रूट्स के से गार्निश करेंगे। अगर आपके पास गरी का पाउडर नहीं है तो आप इसे बादाम घिस कर भी गरी के पाउडर की जगह यूज़ कर सकते हैं, जैसे मैंने किया है। ये देखिए कितना सुंदर दिख रहा है ये हलवा, और खाने में भी ये बिना घी का हलवा बहुत ही स्वादिष्ट होता है। आपको अगर ये रेसिपी पसंद आती है तो आप इसे लाइक करिए।